Hello friends, welcome to my channel Jio Jeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jio Jeevan पर हार्दिक स्वागत है। बिल्ली का घर में बच्चा देने का क्या मतलब होता है? जी हाँ, आज का वीडियो बहुत ही खास है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, बिल्लियों का घरों में आना या दिखलाई पड़ना एक आम बात है, परंतु क्या आपको पता है कि बिल्लियों का घरों में आना अथवा इनके कई क्रियाकलाप हमें भविष्य में होने वाले कई शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराते हैं। शकुन शास्त्र के अनुसार कई जीव जंतु ऐसे होते हैं जिनकी छठी इंद्री जागृत होती है। बिल्ली भी उन्हीं में से एक मानी जाती है। दोस्तों, जिन जानवरों में छठी इंद्री जागृत होती है उन्हें भविष्य में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं के बारे में पहले से ही आभास हो जाता है। दोस्तों, बिल्लियों के कई ऐसे क्रियाकलाप जैसे कि billi ka rona, बिल्लियों का आपस में लड़ना, इनका रास्ता काटना या कि इनका दूध पी जाना अथवा इनका घरों में आकर बच्चे पैदा करना इत्यादि कई ऐसे संकेत हैं जो कि हमें भविष्य में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं से अवगत कराते हैं। दोस्तों, शकुन शास्त्र के अनुसार यदि बिल्ली आपके घर आकर बच्चे पैदा करती है तो यह अत्यंत शुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि निकट भविष्य में आपके घर कोई न कोई मांगलिक कार्य हो सकता है। साथ ही साथ कहीं न कहीं से आपको शुभ समाचारों की प्राप्ति भी होने वाली है। दोस्तों, घर में बिल्ली का आकर बच्चे पैदा करना यह भी संकेत देता है कि निकट भविष्य में आपको कहीं न कहीं से आर्थिक लाभ हो सकता है। दोस्तों, प्रजनन को ईश्वर का एक विशिष्ट वरदान माना गया है। तो यदि बिल्ली अपने बच्चे पैदा करने के लिए आपका घर चुनती है तो ऐसा समझना चाहिए कि बहुत ही जल्द ईश्वर की विशेष कृपा आप पर भी होने वाली है। वैसे तो बच्चे होने के बाद बिल्ली अपने बच्चों को मुंह से दबाकर कहीं और लेकर चली जाती है, परंतु किसी कारणवश यदि बिल्ली 21 दिन आपके घर पर रहती है तो ऐसा माना जाता है कि इक्यावन यक्षिणियाँ बिल्ली और बिल्ली के बच्चों की रक्षा करती हैं। तो ऐसे में आप पर भी इन यक्षिणियों की कृपा बनी रहती है और आपका घर भी खुशियों से भर जाता है। दोस्तों, पौराणिक मान्यताओं की माने तो बिल्ली की जेर भी अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। तो यदि बिल्ली बच्चे पैदा करने में अपनी जेर आपके घर छोड़ती है अथवा कहीं न कहीं से आपको बिल्ली की जेर प्राप्त होती है और आप उस जेर को अपनी तिजोरी में रखते हैं तो आपके घर धन की कोई कमी नहीं रहने पाती।
दोस्तों, ये तो हो गई शास्त्रों से संबंधित बातें। आइए जानते हैं कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण के अनुसार घरों में आकर बिल्ली के बच्चा पैदा करने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वैज्ञानिक दृष्टिकोण के अनुसार बिल्ली को भी एक आम जीव जंतु के श्रेणी में रखा गया है और इसका घरों में आकर बच्चे पैदा करना एक आम प्रक्रिया के अंतर्गत माना जाता है। दोस्तों, बिल्ली का घरों में आकर बच्चे पैदा करना बिल्ली का अपने बच्चों के प्रति सुरक्षा और प्रेम के भाव दर्शाता है। कारण कुछ भी हो, सभी की अपनी अलग-अलग मान्यताएं मानी जाती हैं। वैज्ञानिक दृष्टिकोण की बात करें तो बिल्ली का घरों में आकर बच्चा पैदा करना एक आम प्रक्रिया के अंतर्गत माना जाता है। परंतु यदि बात करें शास्त्रों की, खासतौर पर शकुन शास्त्र की, तो शकुन शास्त्र के अनुसार घरों में बिल्ली का बच्चा पैदा करना अपने आप में कई गूढ़ रहस्य छिपाए हुए है, जो हमें भविष्य में होने वाली कई शुभ संकेतों की तरफ इशारा होना बतलाता है। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आज की दी गई ये सभी जानकारियाँ आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।